नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के बीच आज एक और नई अपडेट हम लाए हैं और ये है उत्तर प्रदेश की सियासत को लेकर। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में azam khan के नाम पर सियासत फिर से गर्मा रही है। azam khan को जेल से रिहाई न मिलने पर, जमानत मिलने के बावजूद जेल से उन्हें बाहर ना निकाले जाने पर आवाज अब उठी है किसी और नहीं बल्कि बसपा सुप्रीमो mayawati की। जी हाँ दोस्तों, mayawati ने आवाज उठाई है। mayawati जो अभी तक समाजवादी पार्टी पर हमला बोलती नजर आई, mayawati जो akhilesh yadav पर जमकर तंज कसती नजर आई। जब mayawati के राष्ट्रपति बनने के सपने को लेकर बात हुआ, जब प्रधानमंत्री बनने को लेकर बात होने लगी, akhilesh yadav ने उन पर जमकर तंज कसा था। लेकिन mayawati कहती है कि जो इतने बड़ी तादाद में वोट पाने के बावजूद, दलित और मुस्लिमों का वोट पाने के बावजूद जब खुद akhilesh yadav मुख्यमंत्री नहीं बन पाए, फिर से बीजेपी के आगे वो मात खा गए, वो भला क्या मुझे प्रधानमंत्री बनाएंगे, वो भला क्या मुझ पर टिप्पणी करेंगे। mayawati का जमकर हमला बोलना देखने को मिला है akhilesh yadav पर। अब azam khan के नाम पर आवाज mayawati उठा रही है। निश्चित रूप से mayawati बसपा में azam khan के स्वागत का रास्ता साफ करती नजर आई है। azam khan का बसपा में स्वागत तय बताया जा रहा है। mayawati ने खुलकर कहा azam khan को लेकर उनके लिए न्याय की मांग की। जी हां, azam khan को लेकर न्याय की मांग करती हुई mayawati का दर्द छलक पड़ा है। mayawati ने जिस तरह से आवाज उठाई है, तो चाहे वो भाजपा पर हमला बोल रही हो, भाजपा सरकार पर, लेकिन akhilesh yadav से आजम को दूर करने की प्लानिंग mayawati की साफ-साफ नजर आ रही है। azam khan जो कि सपा से विद्रोह तेवर लगातार जारी रखते नजर आए। मुलायम सिंह यादव के साथ उनका धोखा होगा, क्योंकि मुलायम सिंह यादव ने मुस्लिम समाज के लिए, मुस्लिम समुदाय के लिए बढ़ चढ़ कर हमेशा काम किया और ऐसे में मुस्लिम समुदाय azam khan के साथ सपा से दूसरी ओर रुखसत करेगी, क्योंकि azam khan के साथ साथ पूरा मुस्लिम समुदाय खड़ा है। उन्हें उनके लेकर मीडिया प्रभारी ही नहीं बल्कि एमपी की बात करेंगे तो डॉक्टर अरमान रहमान बर्क ने भी कहा है कि मुस्लिम के लिए सपा कुछ नहीं कर रही है। तो अखिलेश ने भी कहा कि यहाँ पर मुस्लिम समुदाय के लिए अच्छा भाजपा नहीं कर रही है, azam khan को जेल से निकालना चाहिए। अब अखिलेश किस तरह की आवाज उठाने से क्या फायदा, वो तो डर गए हैं क्योंकि azam khan के लिए ढाई साल में वो एक बार से दूसरी बार जेल सीतापुर मिलने उनसे पहुंचे नहीं। आजम उनसे नाराज नजर आए, सपा के समर्थकों से मिलने से साफ मना करते नजर आए, शिवपाल से मिले लेकिन अखिलेश के समर्थकों से वो नहीं मिले। और mayawati यहाँ पर देखिए आजम का स्वागत का रास्ता क्लियर कर रही है। तो क्या बसपा की प्रदेश अध्यक्ष बनेंगे azam khan? क्योंकि एआईएमआईएम के नेता असदुद्दीन ओवैसी ने क्लियर कर दिया कि अगर वो पार्टी में जुड़ते हैं तो आजम को प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी दिया जाएगा। शौकत अली ने खुद से ही कहा। तो आजम के लिए mayawati ने क्या कहा, एक बार स्टेटमेंट हम आपको सुना दें। mayawati ने ट्वीट किया है लगातार और लगातार ट्वीट आप देख सकते हैं mayawati के, और किस तरह से mayawati हुंकार भरी azam khan के नाम पर। उन्होंने कहा दो साल जेल में बंद रखने का मामला काफी जो चर्चाओं में रहा है, azam khan को लेकर न्याय का गला घोटा नहीं जा रहा है, तो क्या किया जा रहा है जो azam khan को सवा दो साल से जेल में बंद रखा गया है। अब उनके ट्वीट्स आप पढ़ सकते हैं और आप इस पर टिप्पणी जरूर कर सकते हैं कॉमेंट बॉक्स में। फिलहाल लेंगे इजाजत, देखते रहे NEXT9NEWS। नमस्कार।